डियर स्टूडेंट्स, रिपोर्ट राइटिंग के अंदर, रिपोर्ट राइटिंग में COVID-19 संबंधी अगर कोई रिपोर्ट आती है तो इसमें किस प्रकार की वर्ड मीनिंग का प्रयोग करना है देखते हैं। इम्पैक्ट ऑफ COVID-19, COVID-19 का प्रभाव या दुष्प्रभाव, इस टाइप से इससे रिलेटेड, COVID-19 से रिलेटेड रिपोर्ट आ सकती है। जब हम रिपोर्ट लिखते हैं तो सबसे पहले हम लिख देना है रिपोर्ट और फिर जो टॉपिक है वो नाम, और उसके बाद में हम यहाँ स्थान का नाम लिखना था, यहाँ पे स्थान का नाम उसके नीचे हमने लिख दिया न्यू दिल्ली या जयपुर, न्यू दिल्ली या जयपुर, 6 अप्रैल 2022। ठीक है, इम्पैक्ट ऑफ COVID-19 रिपोर्ट और स्थान का नाम हो गया जयपुर, 6 अप्रैल 2022। अब हमें शुरू करना है। तो रिपोर्ट के अंदर सबसे पहले टॉपिक का नाम लिखा, उसके बाद में रिपोर्ट शब्द लिखा, रिपोर्ट और ये लिखा, फिर स्थान का नाम लिखेंगे और स्थान का नाम लिख करके लिखेंगे तारीख 6 अप्रैल 2022 और फिर ये शुरू कर देंगे इसको। COVID-19 is an infectious, infectious disease. COVID-19 एक संक्रामक बीमारी है। COVID-19 is an infectious disease. और W H O has declared it an pandemic. W H O World Health Organization है, उसने इसको घोषित कर रखा है, हैज डिक्लेयर्ड यानी इसको घोषित कर रखा है। क्या घोषित कर रखा है? An, uh, pandemic. It is a new virus. ये क्या है? एक न्यू वायरस है। COVID-19 is a new virus. It is a new virus, एक नया वायरस है। It has spread throughout the world. ये दुनिया भर में फैल चुका है, ये दुनिया भर में फैल चुका है। तो इट हैज स्प्रेड, फैलने को बोलते हैं spread. It has spread throughout the world. COVID-19 has affected, इसने प्रभावित किया है। COVID-19 हैज अफेक्टेड, इफेक्ट नहीं करना, A double F E C T, affected प्रभावित कर चुका है। एवरीबॉडी इन द वर्ल्ड, ये दुनिया भर में हर व्यक्ति को प्रभावित कर चुका है।
There are many bad impact of COVID nineteen there are many bad impacts COVID nineteen के कई बुरे प्रभाव है, दुष्प्रभाव है। Bad impact of COVID nineteen का किस पर है? ऑन हेल्थ स्वास्थ्य पर, इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था पर, एजुकेशन शिक्षा पर। तो सबसे पहले हमने लिख दिया इन्फेक्शियस डिजीज है, इट इज़ न्यू वायरस है। फिर लिखा इट हैज़ स्प्रेड, फैल चुका है थ्रू आउट द वर्ल्ड, दुनिया भर में उस वर्ड के लिए आएगा थ्रू आउट द वर्ल्ड. फिर ये प्रभावित कर चुका है तो लिखेंगे हैज़ अफेक्टेड, ये प्रभावित कर चुका किसको? एवरीबॉडी इन द वर्ल्ड. फिर लिख दिया इसके कई दुष्प्रभाव है, इसके कई दुष्प्रभाव है, ऐसा सेंटेंस देर से बनेगा। There are many bad impacts of COVID nineteen, COVID nineteen के कई बुरे बुरे प्रभाव है ऑन हेल्थ, इकोनॉमी और एजुकेशन पर, हेल्थ पर, इकोनॉमी पर और एजुकेशन पर। इस तरह से हम इन टॉपिक को लिख दिया। फिर गवर्नमेंट है डिक्लेयर्ड, सरकार ने घोषित किया था लॉकडाउन, गवर्नमेंट डिक्लेयर्ड घोषित किया लॉकडाउन ड्यू टू इट, इसके कारण ऑन 22 मार्च 2022। तो गवर्नमेंट डिक्लेयर्ड, सरकार ने घोषित किया, ठीक है, लॉकडाउन किया था इसके कारण ये 22 मार्च 2020। और सो मतलब इसलिए all economic, all the economic, social and educational activities, ये गलत वर्ड है, तो मतलब लॉकडाउन के कारण सभी जो सामाजिक आर्थिक जो गतिविधियां हैं वो सब बंद करनी पड़ी थी। तो all economic, all the economic, social, comma social और एजुकेशनल, या क्वालिटी की जगह एक्टिविटीज़ लिखना है, एक्टिविटीज, एजुकेशनल क्वालिटीज़ नहीं एक्टिविटीज़ है, A C T I V I T I E S, activities, यानी सभी सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक गतिविधियां वर क्लोज्ड, बंद कर दी गई, वर क्लोज्ड। हमें लिखेंगे economic, social, educational activities were closed. तो इकोनॉमिक पर भी प्रभाव पड़ा, सोशल भी प्रभाव पड़ा और शैक्षणिक संस्थानों पर भी इसका बहुत ही बैड इम्पैक्ट रहा है। तो वर क्लोज्ड ये बंद कर दी गई, ये तीन लिख करके वर क्लोज्ड बंद कर दी गई। फिर लिखेंगे फॉर ए लॉन्ग टाइम, लंबे समय के लिए, लंबे समय के लिए इन सभी गतिविधियों को बंद कर दिया गया था। अब लोगों पर क्या प्रभाव पड़ा? People had to face a lot of troubles, लोगों को बहुत सारी, अगर ऐसे पूछ लिया एजुकेशन पर क्या प्रभाव है, ऐसे भी आ सकता है। Write a write a letter to editor expressing your views on the bad impact of COVID nineteen on education. Education पर, शिक्षा पर COVID-19 का बुरा प्रभाव, इस पर आप अपने एडिटर को, अपने किसी न्यूज़पेपर के एडिटर को पत्र लिखो जिसमें आप अपने विचार देने जा रहे हैं। तो तब हमें लिखना है कि स्टूडेंट्स, पीपल की जगह हम क्या लिख देंगे उस समय, पीपल की जगह हम लिख देंगे, जो ये पीपल है इसकी जगह लिख देंगे स्टूडेंट्स। तो हम देखें स्टूडेंट्स हेड टू फेस, छात्रों को सामना करना पड़ा ए लॉट ऑफ ट्रबल्स, बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। Students had to face a lot of troubles. तो उसको अपन थोड़ा अलग हिसाब से बता देंगे। तो यहाँ हमने लिखा कि people had to face a lot of problem, लोगों को बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। They lost their jobs, उन्होंने अपने काम धंधे खो दिए। They lost their jobs. Next हो जाएगा लेबरर, जो श्रमिक है, लेबर के आगे ई आर एस लगा दो, लेबरर्स हो जाएगा। L A B O U R labour, E R labourer, और ज़्यादा है तो एस लगा दिया labourers. Labourers were affected badly, ये बुरी तरह से प्रभावित हुए, श्रमिक बुरी तरह से प्रभावित हुए। स्टूडेंट्स वर अफेक्टेड बैडली, ठीक है। तो अब एजुकेशन पर है तो हम यहाँ स्टूडेंट्स लिख देंगे, स्टूडेंट्स वर अफेक्टेड, छात्र प्रभावित हुए बैडली, बुरी तरह से। और एजुकेशन एक्टिविटीज है तो यहाँ ये वर्ड चेंज कर देंगे और लिख देंगे एजुकेशनल एक्टिविटीज, शैक्षणिक गतिविधियाँ वर अफेक्टेड बैडली, वो बुरी तरह से प्रभावित हुई। एजुकेशन वाज, एजुकेशन सिंगुलर है तो एजुकेशन वाज अफेक्टेड बैडली, शिक्षा बुरी तरह से प्रभावित हुई। तो जिस पर भी आए उसका अपन इस तरह से लिख सकते हैं, labourer were affected badly, educational activities were affected badly, students were affected badly, बुरी तरह से ये चीज़ प्रभावित हुई। नेक्स्ट है इट हैज़ अफेक्टेड, इट का मतलब है COVID nineteen, it has affected, इसने प्रभावित किया एजुकेशन, शिक्षा को बैडली, बुरी तरह से, इसने शिक्षा को बुरी तरह से प्रभावित किया। और ड्यूरिंग लॉकडाउन, लॉकडाउन के दौरान people faced many troubles, lockdown के अनुसार अन, अंदर लोगों ने बहुत कठिनाइयों का सामना किया। तो फेस का अर्थ होता है सामना करना, किसका सामना किया? Many troubles, many problems. It has affected, ये प्रभावित कर चुका है और education system badly, it has affected, ये प्रभावित कर चुका है, किसको प्रभावित कर चुका है? It has affected education, education system badly, education system badly.
एजुकेशन सिस्टम को बुरी तरह से प्रभावित कर चुका है, यानी it has affected, ये प्रभावित कर चुका है और एजुकेशन सिस्टम बैडली। तो इसमें अगर एजुकेशन सिस्टम पर आ जाए कोई लेटर भी आ सकता, ये रिपोर्ट है लेकिन लेटर भी आ सकता है, तो ये इन सेंटेंस का अपन प्रयोग कर सकते हैं। It has affected our education system badly. Government took many steps, सरकार ने कई कदम उठाए टू हेल्प पीपल, लोगों की मदद करने के लिए सरकार ने कई कदम उठाए। तो गवर्नमेंट टुक, टुक यानी अपनाए, लिए, कई कदम इसको बोलते हैं, मैनी स्टेप्स लोगों की मदद करने के लिए टू हेल्प पीपल। तो हमें ये याद रखना, गवर्नमेंट टुक मैनी स्टेप्स, अपने आप याद आ जाएगा to help people. Many people were died, कई लोग मारे गए। तो हम मैनी पीपल या थाउजेंड्स ऑफ पीपल लिख सकते हैं, या millions, thou S A N D S, thousands of people या मिलियंस ऑफ पीपल, करोड़ों लोग मारे गए। Millions of people, M I double L I A N S, millions, M I double L I O N S, millions, millions of people were died, thousands of people were died, were died due to COVID nineteen. Millions या thousands of people were died due to COVID nineteen, due to COVID nineteen were died, और यहाँ हो जाएगा ड्यू टू यानी के कारण, ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, इस कोविड नाइन्टीन के कारण। तो इसमें आगे लिखा है कि prevention, prevention is the only cure of it, रोकथाम एकमात्र क्या है, तरीका है ऑफ इट इसका। Prevention is the only cure of it. वैसे कोविड नाइन्टीन के लिए Covishield and Covaxin has been developed now. Covishield और कोवैक्सीन है ना, इनको विकसित कर लिया गया है नाउ अब इन इंडिया, भारत में। तो ये दो दवाइयों का नाम हो जाएगा Covishield and Covaxin has been developed in India now, अब भारत में इसको विकसित कर लिया गया है। We next हो जाएगा वी, अब बचाव के उपाय भी आ सकता है। We must, we must cover our nose, must cover इन्हें अवश्य ढकना चाहिए, ओवर नोज अपने नाक को, एंड माउथ और मुंह को ढकना चाहिए विद मास्क। ऐसे भी लिख सकते हैं we must use mask, we must use mask और या we must cover our nose and mouth with mask. We must maintain, हमें बनाए रखने चाहिए। मस्ट मेंटेन का अर्थ है अवश्य ही बनाए रखना चाहिए सोशल डिस्टेंस, यानी सामाजिक दूरी बनाए रखना चाहिए। सोशल तो मेंटेन सोशल डिस्टेंस हो गया। ऐसे भी तो आ सकता है किसी लेटर में कि आप अपने व्यूज़ दो COVID-19 से बचाव के उपाय, ठीक है, बचाव के उपाय भी इसमें पूछा जा सकता है। तो यूज मास्क और we must maintain social distance, we must wear mask, we must wear mask, और इसी तरह से we must use hand sanitizer, हमें हैंड सैनिटाइज़र अवश्य उपयोग करना चाहिए। शुड का भी प्रयोग कर सकते हैं, वी शुड या we must use hand sanitizer. We must boost, boost का अर्थ है उसको ताकतवर बनाना चाहिए। We must boost our immune system, हमें हमारे इम्यून सिस्टम को ताकतवर बनाना चाहिए, तो बूस्ट आ जाएगा। वी मस्ट बूस्ट, हमें अवश्य मजबूत बनाना चाहिए ओवर इम्यून सिस्टम। तो COVID-19 पर, COVID-19 के बचाव के उपाय, COVID-19 का एजुकेशन पर प्रभाव या Covid impact of COVID-19 on people, लोगों पर इसका प्रभाव, तो इससे संबंधित COVID-19 से संबंधित किसी भी प्रकार का रिपोर्ट या लेटर में कोई टॉपिक आ सकता है। तो इस तरह से आपको इसको समझना है। किसी भी प्रकार का आए तो आप इसको लिख सकते हैं अलग-अलग प्रकार से। एजुकेशन पर आए तो हम लिख सकते हैं all the education education activities were close during lockdown, ठीक है, और students were affected badly, students had to face, students had to face, छात्रों को students had to face lot of troubles. और लिख सकते हैं मेनी स्टूडेंट्स, मेनी स्टूडेंट्स, कई छात्र फॉरगॉट भूल गए, to read and write, to read and write, कई छात्र पढ़ना लिखना भूल गए, तो ये अपन उसमें लिख सकते हैं। और एजुकेशन सिस्टम को बैडली प्रभावित किया, ठीक है, इट हैज़ अफेक्टेड, इसने प्रभावित किया, इट हैज़ अफेक्टेड, इसने प्रभावित किया, it has affected education system badly, बुरी तरह से इसको प्रभावित किया। तो ये चार पांच लाइन कुछ पंक्तियाँ जो एजुकेशन पर लिख सकते हैं। तो इससे सबसे प्रभाव, it has affected school going going children, आप ये भी लिख सकते हैं ना, इट हैज़ अफेक्टेड, इसके ये तो लिखना ही है, इसके आगे क्या लगा सकते हैं, स्कूल जाने वाले बच्चों को प्रभावित किया, तो it has affected school going children badly, ये भी लिख सकते हैं, it has affected primary school students badly, primary school के स्टूडेंट्स को बुरी तरह से प्रभावित किया। तो इस तरह से ये COVID-19 पर आप किसी भी प्रकार का टॉपिक आए तो आप लिख सकते हैं।